Hi guys, welcome back. मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 869। आज की तारीख है 14 दिसंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनाकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों Telegram हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करना है for daily videos, PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, 2023 हिंद महासागर द्वीप समूह खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब था मेडागास्कर। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस 2020 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब था माउंटेन बायोडाइवर्सिटी। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। The times पत्रिका द्वारा वर्ष 2020 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी कमला हैरिस और जो बाइडेन। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुई कमला हैरिस को the time पत्रिका द्वारा वर्ष 2020 व्यक्ति के रूप में नामित किया गया है। हैरिस देश की पहली महिला, पहली अश्वेत और पहली दक्षिण एशियाई उपराष्ट्रपति बनेंगी। 2019 में टाइम ने युवा जलवायु कार्यकर्ता ग्रेटा थुनबर्ग को चुना था। यहाँ पर इंपॉर्टेंट एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो टाइम पत्रिका ने अमेरिकी बास्केटबॉल खिलाड़ी लेब्रॉन जेम्स को एथलीट ऑफ द ईयर नामित किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो टाइम पत्रिका द्वारा पहली बार नामित की गई किड ऑफ द ईयर है भारतीय अमेरिकी युवा वैज्ञानिक और आविष्कारक गीतांजलि राव। अगला प्रश्न है, सतत पर्वत विकास शिखर सम्मेलन का नौवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number A, Dehradun. Dehradun में sustainable mountain development summit S M D S के नौवें संस्करण की शुरुआत हो गई है। इस वर्ष की थीम है emerging pathways for building a resilient post COVID nineteen mountain economy, adaptation, innovation and acceleration. शिखर एक पोस्ट कोविड नाइन्टीन परिदृश्य और जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में एक लचीला और स्थायी पर्वत अर्थव्यवस्था की ओर पथ निर्माण के समग्र उद्देश्य पर ध्यान केंद्रित करेगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा समारोह में शामिल हुए। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने हाल ही में देहरादून में सौंग डैम पेयजल परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी है।
उत्तराखंड में नई झील का नाम है सूर्यधार झील और उत्तराखंड की न्यू समर कैपिटल है गैरसैंण। बात करें उत्तराखंड की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है लखवर डैम यमुना, टेहरी डैम भागीरथी और रामगंगा डैम रामगंगा। नेशनल पार्क्स में आता है Nanda Devi national park, Jim Corbett national park, Gangotri national park और गोविंद नेशनल पार्क। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण। गवर्नर है बेबी रानी मौर्य और चीफ मिनिस्टर है त्रिवेंद्र सिंह रावत। अगला प्रश्न है, यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 11 दिसंबर। हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा यूनिसेफ दिवस 11 दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 11 दिसंबर 1946 को यूनिसेफ बनाया था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बच्चों की स्वास्थ्य, शिक्षा, पोषण में सहायता, आपूर्ति और सुधार करने के लिए इसे शुरू किया गया था। संयुक्त राष्ट्र ने 20 नवंबर 1959 को बाल अधिकारों की घोषणा को अपनाया था। इसे 20 नवंबर 1989 को बाल अधिकारों पर कन्वेंशन को भी अपनाया और इस सम्मेलन द्वारा निर्देशित किया गया। इसे 1965 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो दिसंबर के इंपॉर्टेंट डेज हैं वर्ल्ड एड्स डे दिसंबर एक, वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे दिसंबर दो, international day of persons with disabilities December तीन, इंडियन नेवी डे दिसंबर चार, world soil day and international volunteer day December पाँच, इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे दिसंबर सात, सार्क डे दिसंबर आठ और international anti corruption day December नौ। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने जीव क्रांति योजना शुरू की है जिसके तहत महिलाओं को भेड़ और बकरी वितरित की जाएगी? तो इसका सही जवाब है option number D, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने जगन्नाथ जीव क्रांति योजना शुरू की, जिसके तहत 1869 करोड़ की लागत से 2.49 लाख भेड़ और बकरी इकाइयों को चरणबद्ध तरीके से महिलाओं को वितरित किया जाएगा। इस योजना का उद्देश्य कम श्रम और कम निवेश वाली महिलाओं के जीवन स्तर को ऊपर उठाना है। कृषि संबद्ध क्षेत्रों को बढ़ावा देने से अधिक आर्थिक विकास होगा और अंततः किसानों को लाभ होगा। इस योजना के तहत पिछड़ा वर्ग बीसी, अनुसूचित जाति एससी और अनुसूचित जनजाति एसटी से 45 से 60 वर्ष की आयु के बीच महिलाओं को पशुधन मिलेगा। राज्य ने रिलायंस, अमूल, एचयूएल और आईटीसी के साथ सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं ताकि वाईएसआर चेयुथा और आसरा योजनाओं के महिला लाभार्थियों को सहयोग किया जा सके। इन समझौता ज्ञापनों का उद्देश्य अधिक व्यावसायिक अवसर प्रदान करना और आत्मनिर्भरता लाना है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो वाईएसआर चेयुथा स्कीम महिलाओं को अल्पसंख्यक जातियों को सशक्त करना है। ये स्कीम 45 से 60 वर्ष की आयु की महिलाओं को पचहत्तर हजार रुपए का वित्तीय लाभ देगा। वाईएसआर आसरा प्रोग्राम महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने का प्रावधान है।
सरकार स्वयं सहायता समूहों के बकाया 27,168 करोड़ रुपए के बैंक ऋणों को चार किश्तों में लौटाएगी। बात करें आंध्र प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna और Polavaram project Godavari. National parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर है बिस्वभूषण हरिश्चंद्रन। अगला प्रश्न है, पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों के लिए अतिरिक्त खेल के रूप में किन खेलों की पुष्टि की गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, यानी सर्फिंग, ब्रेक डांसिंग और स्केट बोर्डिंग। स्केट बोर्डिंग, सर्फिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग के साथ ब्रेक डांसिंग 2024 के पेरिस ओलंपिक खेलों में शामिल होने के लिए नए खेलों में से एक है। इन चार खेलों को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी के कार्यकारी बोर्ड ने शामिल किया। 2020 टोक्यो ओलंपिक के लिए स्केट बोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग और सर्फिंग को पहले ही कार्यक्रम में जोड़ा जा चुका है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो athletics federation of India high performance director Volker Herrmann ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। आइनॉक्स समूह पुनर्निर्धारित टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक होगा। कोविड 19 महामारी के कारण टोक्यो ओलंपिक को अगले साल तक रद्द कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, जून 2021 में एशिया कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब है option number D, Sri Lanka. Sri Lanka जून 2021 में एशिया कप की मेजबानी करेगा, जबकि पाकिस्तान ने 2022 में टूर्नामेंट की मेजबानी के अधिकार अर्जित किए हैं। 2020 में टूर्नामेंट की मेजबानी पाकिस्तान द्वारा की जानी थी, हालाँकि कोविड 19 महामारी के कारण इसे स्थगित कर दिया गया। अब इस आयोजन को जून 2021 तक आगे बढ़ा दिया गया है, जिसमें श्रीलंका क्रिकेट पीसीबी से होस्टिंग अधिकार लेता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो कुछ अन्य इंटरनेशनली पॉपुलर ट्रॉफीज और कप्स इन क्रिकेट है Ashes cup, T twenty world cup, Gavaskar trophy, Asia cup, Indian Premier League, Champions League T twenty, Mandela trophy, Sharjah cup और टाइटन कप आदि। बात करें श्रीलंका की तो इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनापुरा कोटे और करेंसी है श्रीलंकन रूपी। अगला प्रश्न है, युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number D, doctor Carolina Araujo. युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2020 से एक आभासी समारोह में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो स्थित institute for pure and applied mathematics IMPA के गणितज्ञ डॉक्टर कैरोलिना अराजू को प्रदान किया गया। पुरस्कार भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वित्त पोषित है और यह अंतर्राष्ट्रीय गणितज्ञ संघ को बीज गणितीय में उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न है, दी प्रेसिडेंशियल ईयर्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही जवाब है option number D, Pranab Mukherjee.
दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का संस्मरण, जिसका शीर्षक दी प्रेसिडेंशियल ईयर्स है, को जनवरी 2021 में विश्व स्तर पर रिलीज किया जाएगा। दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की यह पुस्तक उनके जीवन यात्रा का वर्णन करती है। इसे रूपा बुक्स ने प्रकाशित किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो a promised land president Barack Obama की मेमोयर है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का 31 अगस्त 2020 को निधन हो गया। वे भारत के 2012 और 2017 के बीच तेरहवें राष्ट्रपति थे। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे। 2009 और 2012 के बीच वे केंद्रीय वित्त मंत्री थे। 2019 में उन्हें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, किस बॉलीवुड अभिनेता ने 50 Asian celebrities in the world सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Sonu Sood. Covid 19 महामारी के दौरान असहाय लोगों की मदद करने को लेकर भारतीय अभिनेता सोनू सूद को दक्षिण एशियाई हस्तियों की सूची में शीर्ष स्थान पर नामित किया गया है। इस संबंध में अपनी तरह की पहली और एक अनूठी रैंकिंग जारी की गई। विश्व में 50 एशियाई हस्तियों की सूची में शीर्ष स्थान हासिल करने के लिए 47 वर्षीय बॉलीवुड अभिनेता को कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा। इस सूची के माध्यम से उन कलाकारों को सम्मानित किया गया है जिन्होंने अपने काम से समाज में सकारात्मक छाप छोड़ी है और लोगों को प्रेरित किया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो अभिनेता सोनू सूद को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी द्वारा प्रतिष्ठित SDG special humanitarian action award से सम्मानित किया गया है। भारतीय चुनाव आयोग ईसीआई द्वारा अभिनेता सोनू सूद को पंजाब के स्टेट आइकन के रूप में नियुक्त किया गया है और PETA India person of the year 2020 से जॉन इब्राहिम को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने गोवंश वध रोकथाम और मवेशी संरक्षण विधेयक 2020 को पारित किया है? तो इसका सही जवाब है option number C, Karnataka. Karnataka विधानसभा ने गोवंश वध रोकथाम और मवेशी संरक्षण विधेयक 2020 को पारित किया है। कर्नाटक के मंत्री के जी मधुस्वामी ने इस विधेयक को लेकर कहा कि राज्य में अब गाय और बछड़ों को मारने की अनुमति नहीं है। अवैध बिक्री, परिवहन और गोहत्या को दंडनीय माना गया है। बात करें कर्नाटका की तो इसकी डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्णा राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और Almatti dam Krishna. National parks में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बनरघटा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजूभाई वाला और सीएम है B S Yediyurappa. UNESCO world heritage sites में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो टाइम्स मैगजीन द्वारा 2020 पर्सन ऑफ द ईयर के लिए जो बाइडन और कमला हैरिस को नामित किया गया है। Sustainable mountain development summit Dehradun में आयोजित की गई।
यूनिसेफ डे दिसंबर 11 को मनाया जाता है। जीवा क्रांति स्कीम आंध्र प्रदेश में शुरू की गई है। पेरिस 2024 ओलंपिक गेम्स में एडिशनल स्पोर्ट्स हैं ब्रेक डांसिंग, स्केट बोर्डिंग, सर्फिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग। जून 2021 में एशिया कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। Ramanujan prize for young mathematician 2020 doctor Carolina Araujo को दिया गया है। The presidential years book Pranab Mukherjee ने लिखी है। Top 50 Asian celebrities in the world list में सोनू सूद को शामिल किया गया है और prevention of slaughter and preservation of cattle bill Karnataka में पास किया गया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, द प्रेसिडेंशियल ईयर्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C G Pinnacle dot com और बलजी ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों Telegram हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.